हेलो फ्रेंड्स मैं योगे स्वागत करता हूँ आप सभी का डेरीम डिम्टेक यूटूब चैनल पे आपको यहाँ कंप्यूटर डिप्लोमा जैसे CCC, DCA, ADCA, O-Level तथा अन्य कोर्सिस की पूरी जानगारी उसके सेलेबस के अनसार दी जाएंगी साथ ही आपको हर रोज क्लास का नोट्स भी हमारे टेलिगाम सेनल पे PDF के रूप में प्रोवाइड कराया जाएगा और साथ ही हर रोज कंप्यूटर से लिटेड नये अफैक्ट के बारे में बताया जाएगा चलिए आज की क्लास से स्टार्ट करते हैं आज कंप्यूटर की दूसरी क्लास है आज आपको History of Computers के बारे में बताया जाएगा मतलब computer का जो इतिहास है उसके बारे में बताया जाएगा अब एकस क्या होता है, पास्कल क्या होता है, जैकक्वार्ड लूम क्या होता है डिफ्रेंस इंजन क्या होता है, मार्कवन computer कब आया, ABC computer क्या होता है इसके साथ ही computer के सारे generation के बारे में आपको बताया जाएगा अगर आपको सारी class के notes चाहिए तो क्रिपया आप description में ये जो हमारा telegram गुरुप का link दिया हुआ है इसको join करें हम इस link पर सारे class की पीडिया प्रोवाइड करते हैं हर रोज ये adding है वो है abacus जानिए पहले abacus क्या होता है सबसे पहला calculating device है abacus इसे develop किया था Egyptians और Chinese लोगों ने abacus का मतलब है calculating board इसमें stick होते हैं horizontal position में जिसमें की छोटे छोटे आकार के pebbles को insert किया जाता है जैसा आप यहाँ पर abacus को देख सकते हैं आपको कभी-कभी ये abacus छोटे बच्चों की जो slate होती थी उसमें दिखाई जेता है जिसमें 10 इस तरीके की जो stick होती है वो 10 रहती है पहले में एक गुरिया टाइप रहती है दूसरे में 2 रहती है ऐसे करकर के आप ने ऐसा कभी देखा होगा तो ये जो होता था यहीं abacus होता था और इसकी मदद से हम क्या करते थे जोडने घटाने का काम किया करते थे और सबसे पहला जो computer को माना जाता है वो यहीं से माना जाता है क्योंकि यह जो device यह सबसे पहले calculating device के रूप में use किया जाता है अगला है Pascal इसके बारे में जानते हैं उस समय के प्रसिद्ध French Scientist और Mathematician Blaise Pascal ने इस machine को invent किया था यह machine आसानी से digits को add कर सकती थी वो भी carry करने के साथ automatically बतलब कि यह digits को बिना यह digits को क्या करती थी automatically add करती थी इसका भी काम addition का ही काम था इसकी यह machine इतनी ज़्यादा revolutionary थी कि इसकी principles को आज ही बहुत सारे mechanical counters में इस्तिमाल किया जाता है अगला है Jackward Loom आई इसके बारे में जानते हैं वही early 18th century में एक French versus Joseph Mary Jackward ने एक ऐसा programmable loom develop किया जिसमें metal card आप का इसमालादा था मतलब इसके नहीं जो card इसमालादा थे वो metal के बने होते थे punchet hole के साथ जो की guide करता था waving process को metal card में जो इस्टूर करते हैं यह पहला ऐसा program था जिसका इस्तिमाल आज भी बहुत साय जगहों में होता है यह जो jackward loom है इसका प्रयोग आज भी आप अगर ध्यान से देखेंगे आप अगर धर machine को देखिए तो यहां पर जो भी हमारा जो metal card है स्वेव उपर कुछ निसान बने होते हैं इसका आज भी हम इस्तिमाल करते हैं जो साड़ी कपड़ों की जो बुनाई होती है उसमें हम आज भी इसका इस्तिमार करते हैं अगली जो हमारी machine के development के पीछे काम किया जो की बड़ी आसानी से complex calculation परफॉर्म कर सकते हैं 1813 में उन्होंने इस difference engine का invention किया जो की बहुत ही complex calculation को परफॉर्म कर सकती थी और साथ ही उसे print भी कर सकती थी यह machine एक steam powered machine था देखिए इंग्लेंड के रहने वाले चाल्स रवेज जी जो की एक Englishman scientist थे उन्होंने एक machine बनाया 1813 में इस machine का नाम था difference engine और यह जो machine था सुर्ष चौकानी वाली बात यह है यह एक steam मतलब यह भाब से चलने वाली machine और इसके साथ ही यह बहुत ही complex calculation को solve करती थी और इसके साथ ही वो उसको print भी करती इसके बाद चाल्स रवेज जी ने ही mechanical engine का भी निर्मार किया यह एक difference engine ही था हलाकि उसका था सुधरा हुआ रूप अपडेटेट वर्जन था और व वो भी steam से ही चलता था आईए आगे चलते हैं अगला है mark 1 computer यह machine numbers को store करने में सक्षन थी इसके calculating प्रक्रिया के लिए punched metal card का इस्तिमाल होता था instructions देने के लिए यह एक steam powered machine था यह accurately six decimal place तक calculate कर सकता था यह जो mark 1 जो computer था जिसे punched metal card का इस्तिमाल कर आता था इसके अंदर कोई बी input देने के लिए कोई भी instructions देने के लिए machine थी यह six decimal place तक calculate कर सकता था और इसके साथ ही यह जो mark computer है यह क्या करता था यह भी एक steam powered ही machine था अगली जो heading है यह है ABC computer मतलब Etonosoft Vari computer सन 1945 में Etonosoft तो था Clofford Berry ने एक electronic machine का विकास किया जिसका नाम ABC रखा गया ABC सब मतलब Etonosoft Vari computer का संचित रूप है ABC सबसे पहला computer electronic digital computer था मतलब यह जो आपको यहाँ पर दिखाय जा रहा है यह ABC computer है जिसका full form होता है Etonosoft Vari computer यह computer जब आया यह एक पहला ऐसा computer था जो electric से चलता था अब आगे बढ़ते हैं यहाँ से हमारा start होता है generations computer की पीढ़ी आईए हम जानते हैं प्रथम पीढ़ी के बारे में प्रथम पीढ़ी के computer computer की प्रथम पीढ़ी में सन 1946 से 1956 तक के computer को लिया गया है प्रथम electronic computer 1946 में अस्तित्व में आया था जिसका नाम electronic numerical integrator calculator मतलब NE1 था इसका अविसकार जेपी एकर्ड तथा JW मोसले ने किया था इस computer में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया जाता था देखें यहाँ पे कुछ वैक्यूम ट्यूब दिए हुए हैं इसकी कुछ आकर्थि दिए हुई है यह जो computer हुआ करता था इसमें वैक्य और यह जो computer था यह अपने installation के लिए पूरा एक कमरे इतना जगा लिया करता था और इसमें बहुत सारे वैक्यूम ट्यूब लागे होते थे और जब यह computer सलता था तो वहां बहुत ही ज्यादा गर्मी होती थी जिसके लिए इस generation के computer के लिए जो AC था वो बहुत compulsory था उस कमर कर रहा था उसे बहुत ही गर्मी होती थी आई यह कुछ प्रथन पीड़ी computer के बारे में जान लेते हैं प्रथन पीड़ी computer जो है जिसे ADSAC है UNIWAC है UNIWAC 1 है IBM 701 है IBM 650 है यह जो कुछ computer है यह पहली पीड़ी के computer के रांग है इस पहली पीड़ी computer में इसकी कुछ कमिया भी थी जैसे में यह जो computer था यह बहुत ही बड़ा था पूरे जगह बहुत ज़ादा लाइता था पूरा एक कमरे के बराबस जगह लिया करता था और यह heat बहुत ज़ादा produce करता था बहुत ज़ादा heat create करता था इसलिए जिस कमरे में इस computer कर रखा जाता था उस कमरे में air condition होना बह 244 तक के computer को लिया गया है इस PDK computers में transistor का अपयोग किया जता था जो vacuum tube से काफी बहतर थे transistor इस PDK computer का मुख्य घटक था आपको बता दें कि transistor का अविस्कार विलियम सोकले तथा उनके सहयोगी बैज्ञानिक टीम ने 1947 में अमेरिका में किया देखिए यह जो transistor है जो आजकल भी आप बहुत सारे electronic device में मिलेंगे तो second generation का जो computer था वहां पर vacuum tube को हटा कर यह इन transistor का यूज करते थे जिससे क्या हुआ computer की size थोड़ी से छोटी हो गई और computer का जो speed था जो चलने की जो speed थी वह थोड़ी तेज हो चुकी थी लेकिन इस जनरेशन के computer को भी AC की requirement होती थी यह थोड़ा heat प्रोडूस करता था दूसर जनरेशन के computer के कुछ नाम है जैसे IBM 7,94 यूनिवैक 1109, होनेवैल 400, CDC 604 इस जनरेशन एक computer की कुछ कम्या भी थी जैसे यह computer भी ही बहुआ जाथा प्रोडूस करता था और फर्स जनरेशन के अप्रेक्षा ये जगह थोड़ा कम लिया करता था और ये जो computer था पहले जैंवाने के computer की अप्रेक्षा थोड़ा तेज चलता था जल बात की जाये तो 1964 से 1971 तक के कम्प्यूटर को इस पीड़ी में लिया गया है तिसरी पीड़ी में आने से कम्प्यूटर के छेतर में काफी विकास हुआ इस पीड़ी के कम्प्यूटर में ट्रांजिस्टर के अस्थान पर मतलब IC का प्रयोग किया जाने लगा जो पहले जनसर का जो कम्प्यूटर था उसमें वैक्यूम ट्यूब सेकर्ड जनसर के कम्प्यूटर में ट्रांजिस्टर और थर्ड जनसर के कम्प्यूटर में IC का प्रयोग किया जाने लगा थर्ड जनसर के कम्प्यूटर में जो सारे कम् computer था यह की जो भी size थी वो काफी छोटी थी पहले और दूसरे generation के recording और यह जो heat produce करते थे बहुत ही कम मातरा में heat produce करते थे और यह काम भी बहुत ही तेजी से करते थे और इनकी आकर्ती जो थी वो भी बहुत ही छोटी हुआ करती थी first और second generation के हिसाब से आये कुछ थर्ड जनरेशन के computer के नाम जान लेते हैं जैसे programmable data processor 1 PDP 5 PDP 8 ICL 1903 ICL 1900 UNIWAG 1208 यह जो तिस जनरेशन के कुछ computers के नाम हैं आईए आगे चलते हैं चतुरुथी PD के computer मतलब first generation of computer आये हम चवधी video के बारे हम जानते हैं सन 1971 से 1980 के बीच के computer में IC chip के अस्थान पर VLSI मतलब very large scale integrated chip का प्रयोग किया गया जिसे micro processor कहा जाता है इस technology में एक ही chip पर 30,000 component integrate करना संभव हुआ देखिए fourth PD के जो computer थे इनमें क्या हुआ IC लगी होती थी जो integrated circuit जो लगी होती थी थर जंसरे computer में उनके अस्थान पर VLSI मतलब very large scale integrated chip का प्रयोग किया जाने लगा बैसला कि आपको यहां बुजो दिखाया जा रहा है यह computer के अंदर यूज होने वाला macroprocessor है और इसकी मदद से computer बहुत ही तेजी से काम करता है आज के जमाने में भी यह microprocessor से चलने वाले computer आज भी चल रहे हैं बहुत अच्छे से काम करते हैं बहुत ही तेजी से यूजफूल भी थे आए कुछ चदुर पीड़ी के कम्प्यूटर के बारे में जान लेते हैं जिसमें है आई बीम 4341 बीए सी 10 इस्टार 1000, ZX Spectrum, PDP-11, Magnitos, Cray-1 जो एक सूपर कम्प्यूटर है Cray-XMP ये भी एक तरीके का सूपर कम्प्यूटर है आईए हम चलते हैं अगली पीड़ी में पांच्छी पीड़ी मतलब 5th generation of computer आज हम कम्प्यूटर के पांच्छी पीड़ी के बारे में जानते हैं सन 1985 के बाद से आज तक और आगे भईस में आने वाले सभी कम्प्यूटर्स को पांच्छी पीड़ी के कम्प्यूटर्स में रखा गया है इस पीड़ी के कम्प्यूटर्स में कृतीम बुद्धी मतला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग कर बुद्धिमान बनाने का प्रयास जा रहा है जिससे वाइस रिकॉगनिशन एवं इमेज कंट्रोल का कारत्य ब्रगति से किया जा सके इस पीड़ी के कम्प्यूटर्स में VLSIC के अस्थान पर ULSIC मतलब अल्ट्रा लाज इसक सके अंदर ULSIC मतलब अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीगेटर्स सर्कृटों का प्रयोग किया जा रहा है इसका मतलब कि यह जो कंप्यूटर है यह अब धरे-धरे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के उपर बनाया जा रहे हैं इनके अन्दर आर्टिफिशियल इंटेलिजे लिए है नोट्बूक अल्ट्रा बूक क्रोम बूक उसका परम परम एक तरीक एक बहुत हाई-पीड का सूपर कम्प्यूटर है जो पाचुछी जनरेशन में आता है अभी तक हम लोगों ने कम्प्यूटर के पाचुछी पीडियों के बारे में जान लिया है जिस तरीके से स पहले जमाने का जो फोन हुआ करता था, पहले टेली फोन हुआ करता था, उसके बाद धीरे-धीरे वन जी आया, जिसमें एक बहुत ही बड़ा फोन हुआ करता था, जिसके अंतर एंटीना लगा होता था, उसके बाद धीरे-धीरे जो हमारे फोन का विकास होता गया, सेकेंड जरूरत के उसार ठीक इसी तरीके से कंप्यूटर को भी सुरू से लेके अभी तक जो भी है अपडेट किया जा रहा है और आगे आने वाले समय में जो कंप्यूटर होगा या अभी धर दर रोबोट में कनवर्ट हो जायेगा और यह खुद से सोचने और समझने लगेगा आज कि क्लास में बस इतना ही कल की क्लास में हम जानेंगे टाइपस आफ कंप्यूटर के बारे में अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर से प्रेस करें अगर आपको कि इसी भी तरीके का सवाल रह गया हो, तो comment box में जरूर पूछें, हम हर एक सवाल का जवाब जरूर देंगे. अगर आपने अभी तक टेलिग्राम चैनल को जॉइन नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर लीजे ताकि हर रोज जो आपको पढ़ाया जा रहा है इसका PDF आपको आसानी से मिल सके धन्यवाद, जैहिन